एपिसोड टू हंट्रेड एंट टू तान्या की बधाई आरम को तो अब ये लगने लगा था कि अनन्या शायद उसे छोड़ कर चली जाएगी जिन माबाप के लिए अनन्या इतना तडपती थी आखिर वो उसे मिल ही गए थे अब भला आरम के साथ क्यों रहीगी? अब तो वो मलहोत्रा परिवार की बीटी हो गए है पर अनन्या आरम की आखों में दुख को पहचान लेती है वो तुरंट उसे कहती है अगर मलहोत्रा परिवार की बीटी होने का ये मतलब है कि मैं तुम से दूर हो जाओंगी तो मैं कभी भी उनको नहीं अपनाओंगी ये सुनते ही आरम के दिल में ना जाने एक अजीव सी खुशी आ जाती है उसे लगने लगता है कि ये लड़की उसके लिए अपने माबाप के प्यार को भी ठुकरा देगी अपनी किस्मत के बारे में सोचते सोचते आरम हसने लगता है वो अनन्या से कहता है किस्मत का ये खेल देखो आखिर कार्ट जो लिखा होता है वही होता है साहरी दुनिया ये जानती थी कि मेरी शादी मलोतरा परिवार की बेटी से हुई मैंने हर कोशिश की अपनी किस्मत को बदलने की पर आखिर में मेरी शादी हुई भी तो मलोत्रा परिवार की बेटी से ही अनन्या नहीं चाती थी कि आरंब उसकी वज़े से दुखी हो जाए वो अपना सब कुछ छोड़ सकती थी ताकि आरंब खुश रह सके अनन्या आरंब से कहती मैंने तुमसे कहा न मैं तुमारे लिए मलोत्रा परिवार को भी चोड़ दूँगी तुम्हारा साथ पाने के लिए मैं कुछ भी त्याग कर सकती हूँ मुझे उनकी बीटी बनने से ज्यादा तुमारी बीवी बनना पसंदे ये सुनते ही आरम का दिल भराया उसे तुरांत अनन्या को जोच से गले लगा लिया उसे तो यकीन नहीं हो रहा था कि अनन्या अपना सब कुछ उसके उपर कुर्बान कर सकती है उसने एक पल के लिए सोचा अगर उसकी वज़े से अनन्या अपने असनी माबाप को एकसेप्ट नहीं करती तो क्या ये बात उससे अच्छी लगेगी क्या ये बात वो कभी अपने जहन से भुला सकता है कि उसकी वज़े से अनन्या अपने माबाप से नहीं मिल पाई दूसरे लोग भले ही अनन्या को उसके माबाप से मिलने की खुशी ना समझ पाए पर आरम वो खुशी बहुत अच्छे से समझता था आरम बड़े ही धीमी आवाज में अनन्या को समझाती हुए कहता है अनन्या मेरी बात ध्यान से सुनो मलोतरा परिवार इतना भी बुरा नहीं जितना मैं सोचता था जैदेव मलोतरा अच्छा आदमी है हाँ ये बात जरूर है कि रक्षा ने हमारे रिष्टे में कई बार बीच में आने की कोशिश की है ये सब भी उसने अन्जाने में किया था तुमने अभी देखा कि तुम उसकी असली बेटी हो तो उसकी आँखों में तुम्हारे लिए सिर्फ और सिर्फ प्यार था तुम्हें आखिरकार अपने माबाप मिल ही गए तुम्हें उनके साथ प्यार से शुरुआत करनी चाहिए और उनके साथ भी रहना चाहिए पड़े भारी मन से आरम ने ये बात अनन्या से कही थी वो चाहता तो नहीं था कि अनन्या उसे छोड़ कर जाए पर वो ये बात जानता था कि सही बात यहीं होगी कि अनन्या अपने माबाप के साथ रहे अनन्या ये सुनकर परिशान हो जाती वो आरम की बात को एग्नौर नहीं कर सकती थी वो चानती थी कि आरम जो कह रहा है वो सही कह रहा है उसे बस इस बात कर डर था कि अगर वो मलोत्रा परिवार में चली गई तो कहीं वो आरम से हमीशा के लिए बिछड़ना जाए अनन्या अपनी बाहें आरम के गर्दन के उपर रख देती और उससे प्यार से पूछती आरम अगर में मलोत्रा परिवार चली गई तो क्या हम तब भी एक साथ हो सकते हैं हमारे लिए समस्या और ना बढ़ जाए मैं ऐसा नहीं चाहती मैं सिर्फ और सिर्फ तुम से प्यार करती हूँ और तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं रह सकती मैं अपनी सारी जिंदकी तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ मैं अब भी तुम्हारे लिए हमारा बच्चे इस दुनिया में लाना चाहती हूँ अनन्या के बात सुनकर आरम का दिल भारी हो जाता शायद वो इतना भावोक अपनी जिंदकी में कभी नहीं हुआ था जितना वो आज हो रहा था आरम बड़े दुख के साथ कहता है अगर रमेश को पता चल गया कि तुम उसकी मंगेतर हो तो मुझे डर है कि कहीं आरम पूरी बात भी नहीं बोल पाता और उसका सर नीचे जुग जाता है अनन्या ने पहली बार आरम को इतना कमसोर देखा था यह देख कर तो अनन्या आरम को और कसकर पकड़ ली थी वो अरम से कहती नहीं नहीं मुझे कोई फरक नहीं पड़ता कि रमेश को पता चले या नहीं मैं तुम्हें चोड़ कर नहीं जाओंगी आरम देखता है कि अनन्या उससे बहुत ज़्यादा प्यार करने लगी वो प्यार से उससे कहता है तो ठीक है अगर तुम मुझे छोड़ कर नहीं जाओगी तो मैं भी तुमें कभी नहीं छोड़ूँगा अनन्या प्यार से आरम से पूचती यह तुम मेरे साथ इस दे रहना चाहते हो क्योंकि तुम मुझे चोड़ नहीं सकते यह तुम में मेरी आदत लग गी है अनन्या जानना चाहती थी कि आरम उसके बारे में क्या सोचता है और वो उससे कितना प्यार करता है आरम तुरंट उसका हाथ पकड़के उससे कहता है बिल्कुल नहीं मैं तुम्हें इससे नहीं छोड़ना चाहता क्योंकि मैं तुमसे बे इंतिहां प्यार करता हूँ मैं तुम्हारे लिए लड़ता रहूँगा मैं तुम्हें कभी छोड़ कर नहीं चाहूँगा उसे चिंता थी कि कहीं अनन्या को गहरी चोटना आई हो अनन्या उसे मना करती है और कहती है तुम्हें देखने की जरुवत नहीं है अब वो काफी ठीक हो गई है आरम ने उसकी बात नहीं सुनी उसे फिर भी उसकी चपल उतार के उसके जखम को देखना शुरू किया अरम अनन्या को डाटते हुए बोला तुमने इससे पहले मुझे ये बात क्यों नहीं बताई अरम को ये बात बिलकुल भी समझने ही आई थी कि अनन्या ने ये बात उससे क्यों छुपाई वो अनन्या को डाटते हुए कहता है बता इस बात को कितना समय हो गया मैं मुझे इसके बारे में पहले ही बता देना चाहिए था अनन्या भी एक दबी हुए आवाज में उससे कहती अरम तुम खुछ चानते हो कि पिछली रात मेरे साथ क्या हुआ मेरे पास समय ही नहीं था कि मैं तुम्हें ये सब बता सकू अरम समझ गया कि अनन्या क्या कहना चाहती थी जब उसकी जान खत्रे में थी तब वो अपने प्यार के लिए तकलीफ है और कैसे बढ़ा सकती थी अनन्या देखती है कि आरम उसके लिए दवाई ढून रहा है अनन्या अपनी जिंदगी के बारे में सोच सोच कर परेशान हो ली थी उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि वो मलहोतरा परिवार से अपना रिष्टा कैसे कबूल कर ले आरम को बड़ी मुश्किल से फोर्स्टेट बॉक्स मिलता है वो तुरंत अनन्या के पास आता है और उसके पैरों की तरफ दवाई लगाने लगता है वो बड़े प्यार से अनन्या से कहता है अनन्या अब पानी में ज्यादा देर अपना पैर मत रखना वरना चोट सही होने में और वक्त लगेगा अनन्या देख सकती थी कि आरम उसकी कितनी चिंता करता है वो उससे कहती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि आरम पत्रा इतना सेंसिटिव हो जाएगा आरम मजाक में कहता है वो क्या है न, कि जब से मेरी शादी हुई है थपसे में बिलकुल जोरू का गुलाम बन गया जैसा मेरी बीवी चाहती है मैं बिलकुल वैसा ही बनता जा रहा हूँ ये सुनकर तो अनन्या भी हसने लगती अनन्या आरम से कहती वैसे तुम चिंता मत करो मैं इतनी जल्दी तुम्हारी जिंदगी से जाने वाली नहीं। मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूंगी। आरम को अब यकीन होता जा रहा था कि अनन्या उससे बहुत प्यार करने लगी है। उनके प्यार के लम्हों की शिर्वात होती जारी थी। एक तरफ जहां अनन्या आरम के साथ बहुत खुश थी तो दूसरी तरफ तान्या बहुत परेशान थी। तानिया बड़ी देजी से गारी चलाते हुए बाहर जारी थी उसे अभी भी इस बात पर यकीन नहीं था कि अनन्या उसकी बहन रास्ते में जाते जाते सामने से ट्रक आ जाता है एन मौके पर तानिया अपनी गारी घुमा लेती है और उसकी जान बच जाती है जैसे ही तानिया घर पहुँचती है तो देखती है कि उसके पिता एक मीटिंग कर रहे है मीटिंग में उसे पता चलता है कि शहर की 40% जमीन तो सिर्फ आहरम के नाम ही है बाकी 35% रमेश के नाम की इसले वो लोग इन दोनों को बिलकुल भी टागिट नहीं करेंगे तानिया सोशल लगी कि बत्रा परिवार के पास सचमुच बहुत पैसा और रुटबा है तानिया भी हमेशा खुद को रौबदार और मालदार बनाना चाहती थी वो अपने मन में कहती है आरम भत्रा अगर अननिया सचमुच मेरी बहन है कब तो तुमने बहुत बुरा किया और अननिया देखती रह जाएगी कि उसके पती और मेरे बीच में क्या क्या होता है अननिया को अपनी बहन मानना तानिया के लिए नामुम्किन था वो कभी नहीं चाहती थी कि अननिया जैसी लड़की उसके परिवार में कदम भी रखे वो खुद से बोलती है अननिया मैंने कभी नहीं सोचा था कि असल में तुम ही मेरी बहन निकलोगी मैंने तो रमेश से बस ऐसे ही जूट बोल दिया था भागी वो मेरी मदद कर सके मुझे नहीं पता था कि मेरा जूट असलियत बन जाएगा ये भगवान तुने इस लड़की को मेरी बहन क्यों बनाया तान्या सोच रही थी कि उसे किसी भी कीमत पर आरम को हासल करना है उसे लगा कि रमेश अननिया से प्यार करता है कुछी देर में वहाँ पर उसका असिस्टेंट आ जाता है रमेश का असिस्टेंट उससे बोलता है सर तान्या जी आपसे मिलने आई है तान्या का नाम सुनकर ही रमेश का मूड खराब हो जाता है वो बोलता है ये लड़की अम मुझसे क्या चाती है उसका असिस्टेंट उससे बताता है सर अगर आप चाहो तो मैं उन्हें जाने के लिए कह देता हूँ रमेश तुरंथ मना करते हुए कहता है नई उसे अंदर भेज दो, मैं उसको समाल लूँगा सानिया अंदर आते ही वार टेबल पर एक बॉटल रखते थी और बोलती है, हमें एक ड्रिंक पी सकती हूँ रमेश का जवाब सुने बिना ही वो शराब पीने लगती है तानिया को शराब पीने की आदत नहीं थी इस दे वो अपने होश बहुत जल्दी खो देती है रमेश को देख कर वो बोलती है रमेश, वो वारे को तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशका अबरी है रमेश देखता है कि तानिया शराब के नशे में डूबी है उसे शराबी लड़किया बिलकुल भी पसंद नहीं थी वो तुरंट उस पर चिला कर कहता है शराब पीने के लिए तुम्हे बस यही जगा मिली थी ये सब करना है तो कहीं और जाओ ये सुनते हैं इतानिया बड़ी जोरों से हसने लगती है वो बोलती है अरे रमेश, मेरे बात तु सुनलो मैं तुम्हें बदाई देना चाहती हूँ ये सुनकर रमेश थोड़ा परेशान हो जाता है उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि कोई भी बाहर का इंसान उसकी परसनल जिंदगी पर अपनी राय दे रमेश को कुछ समझने ही आ रहा था कि आखिर तानिया इस वक्त यहां उससे ये बाते क्यों कर रही है